नमस्कार दोस्तों, हमारे YouTube channel Ayurveda tips पर आपका हार्दिक स्वागत है। आज मैं आपके लिए एक महत्वपूर्ण टॉपिक लेकर आया हूं, आपको स्वस्थ बनाने के विषय में, आपको बहुत सारी बीमारियों से बचाने के विषय में। बवासीर, भगंदर और त्वचा के किसी भी प्रकार के मस्से को धागे से काटने की प्राचीन विधि। सूत धागा बांधकर मस्से काटने का सदियों पुराना आयुर्वेदिक घरेलू तरीका। दोस्तों, सूत बांधकर मस्से काटने की विधि बहुत प्राचीन है। बाजार में दवा की दुकानों पर ऐसे कई सूत भी आते हैं जिनको बांधकर मस्से काटे जाते हैं। ये विधि से आप मस्से बहुत आसानी से हटा सकते हैं, मगर इसमें पूरी सावधानी रखनी होती है। इस सूत का प्रयोग करके आप त्वचा के मस्से, बवासीर या भगंदर के मस्सों को बड़ी आसानी से काटते हैं। तो आइए दोस्तों जानते हैं कैसे तैयार करें मस्से काटने के लिए सूत। इसके तीन तरीके हैं। आपको हम इस वीडियो में तीन तरीके बता रहे हैं मसों के लिए सूत बनाने का। आप इन तीनों में से किसी भी तरीके का प्रयोग कर सकते हैं। तो आइए दोस्तों जानते हैं सबसे पहला तरीका। हल्दी के चूर्ण में थूहर के दूध की भावना देकर उसमें सूत को डुबो लें और उसी सूत से मस्सों को कसकर बांध दो। इस तरह करने से मसे और भगंदर नष्ट हो जाते हैं। दूसरा तरीका, दो तोले हल्दी को खूब महीन पीस छानकर थूहर के दूध में भिगो दो। बाद में सूत का बटा हुआ मजबूत धागा उसी में डाल दो। तीन दिन भीगने के बाद चौथे दिन उसे छाया में सुखा लो। फिर उसी डोरे में बवासीर के मसे कसकर बांध दो। ईश्वर की कृपा से आपके मसे गिर जाएंगे अपने आप ही। भगंदर की गांठ भी इसके बांधने से नष्ट हो जाती है। अगर रोगी को कष्ट हो तो गर्म घी चुपड़ दो या सौ बार का धोया घी घाव पर लगा दो, फौरन पीड़ा शांत हो जाएगी। मसे काटने का तीसरा तरीका, थूहर का दूध, बिलोवे, मालकांगनी, त्रिफला, दंती, तुरई, चीता और सेंधा नमक, इन सबको एकत्र पीसकर और घी में मिलाकर सूत पर लपेटो। बाद में उस सूत को खींचकर मस्सों पर बांध दो। इस तरह करने से मस्से गलकर गिर जाते हैं। तो दोस्तों आप भी मस्सों के लिए इनमें से कोई भी तरीका अपनाकर अपने मस्सों से छुटकारा पा सकते हैं। तो दोस्तों यह थी हमारी वीडियो। अगर आपको हमारी वीडियो अच्छी लगे या इससे आपको कोई जानकारी प्राप्त हो तो प्लीज़ आप हमारी वीडियो को लाइक व शेयर करना ना भूलें। इसके साथ साथ आप हमारी यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें, क्योंकि इस चैनल पर आपके लिए हम ज़बरदस्त टिप्स लेकर आते हैं जिससे कि आप अपने जीवन को सुखमय बना सकते हैं और सुखमय जीवन जी सकते हैं। धन्यवाद दोस्तों।